क्या हमें पुराना नियम पढ़ना चाहिए पुराना नियम बहुत से मसीहों को डराता है क्योंकि इसमें बहुत सी हुजी हुई कहानिया है और इतिहास है तो प्रेशन भी यह उता है कि क्या हम मसीहों को पुराना नियम पढ़ना चाहिए कर में एक फिल्म देखने गई थी तो जब में आप पहुची तो फिल्म का क्लाइमेक्स चल रहा था क्लाइमेक्स बेखकर मैं तर्फ्यूज हो गई कि किसने किसको क्या कार कहां से फिल्म शुरू हुए और किस तरह जा रही है क्या कोई है जो मुझे इस फिल्म को समझा सके उसी परकार अगर हम सिर्फ नया नियम करते और पुराना नहीं परते तो यह ऐसा ही है जैसे कि हम क्लाइमेट्स देख रहे हैं और शुरुआत से फिल्म का हमें पता ही नहीं है तो क्यों आप पुराना नियम को भी उतना ही महत्वदे चितना परमेश्वर देता है मैं आपको पुराना नियम पढ़ने के पांच कारण बताऊंगी जिन में पहला है पहला कारण है पुराना नियम प्रभु येश्यू की एक मात्र बाइबल थी पुराना नियम हमारी बाइबल में 75 प्रतिशत जगा ले रहा है इसका आर्थ है कि परमेश्विर की नजर में पुराना नियम अत्यंत महत्वपूर्ण है मती अध्याय 5 का सत्रा इस प्रकार से कहता है यह ना समझो कि मैं वरस्था या भविश्य वक्ताओं की पुस्तकों को लोग करने आया हूँ लोग करने नहीं परमतु पूरा करने आया हूँ लूका अध्याय 24 का 44 इस प्रकार से कहता है फिर उसमें उनसे का यह मेरी वे बाते हैं जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी कि अवश्य है कि जितनी बाते मूसा और वरस्था और वविश्य वक्ताओं और बजनों की पुस्तकों में मेरे विश्य में लिखी हैं सब पूरी हो दूसरा कारण है हम दोनों नियमों में एक ही पर्मेश्यर को पाते हैं तीसरा कारण है जिस सुसमाचार का आनंद आजमूठा रहे है उसकी गोशना पुराने नियम नहीं की गई है वीलाति और ध्यायति इनका आज उस प्रकार से कहता है और पवित्र शास्त्र ने पहले ही से ये जान कर कि परमेश्यों में अन्य जातियों को विश्वास से धर्मी छहराएगा पहले ही से अबराहम को ये सुसमाचार सुना दिया कि तुझ में सब जातिया आशीश पाएंगी पुराने नियम में ही परमेश्य में अब्राम के समय में ही वो छुटकारे की योजना तयार तर ली थी और उसी का जो विस्ताव से वर्नन हमें पुराने नियम में मिलता है और चौता कारण है सारा पुराना नियम प्रभु येश्यू की और संकेत करता है योहना अधिया एक का 45 प्रकार से कहता है फिलिपुस नतनियेल से मिला और उससे कहा जिसका वर्मन मूसा ने वरस्था में और वविश्य वक्ताव ने किया वह हम को मिल गया वह युसुप का पुत्र येशु नासरी है क्या आप पुराने नियम में येशु को देखना चाहेंगे योहना अधिया एक का 46 प्रकार से कहता है नतनियेल ने उससे कहा क्या कोई अच्छी वस्तु भी नासरब से निकल सकती है फिलिपुस ने उससे कहा चल कर देख ले येशु ने नतनियेल को अपनी और आते देखकर उसके विशे में कहा देखो ये सच मुझ इसराइली है इसमें कपट नहीं और साच्वा कारण है प्रभु येशु विवस्ता को पूरा करने आए जो विशेवानिया प्रभु येशु मसी के बारे में पुराने नियम में लिखी हुई थी उन्ही को पूरा करने के लिए प्रभु येशु मसी नए नियम में आए और ये बताने आए कि परमेश्वर का जो वादा है वो प्रभाव रहित नहीं है और प्रभु येशु ने उन सारे गोविश्यवानियों को पूरा कर दिया अपने आने के दौरा